हेलो दोस्तों, आज है 20 जनवरी और आज की वीडियो में हम दोस्तों बात करेंगे बहुत सुंदर फूलों वाले पौधे के बारे में जिसका नाम है लीलियम। इसको दोस्तों Asiatic Lily भी बोला जाता है और इंडिया में ये विंटर सीजन में ज़्यादातर ग्रो किया जाता है। जैसे आप सितंबर से लेकर मार्च तक इसको बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हो। दोस्तों इसको लगाने के लिए कौन सी चीज़ें चाहिए, आप कितने जो बल्ब्स हैं एक गमले में लगा सकते हैं, वो मैं सभी आपको चीज़ें इस वीडियो में बताना चाहूँगा। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और सबसे पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसको सॉइल मिक्सचर कैसा चाहिए होता है, क्योंकि जब भी हम कोई पौधा लगाते हैं उसकी सबसे बड़ी रिक्वायरमेंट होती है कैसी आपने मिट्टी बनाई है। जो मैंने लीलियम के लिए मिट्टी बनाई है दोस्तों, इसमें ज़्यादातर मैंने सैंडी सॉइल यूज़ की है जो पोरस होती है। जब भी आप कोई पौधे की मिट्टी बनाते हैं, जैसे बल्ब वाला पौधा होता है जिसकी रूट्स हैं ज़्यादा नीचे को पेनेट्रेट करती हैं, डीपली जाती हैं, तो उनके लिए हमेशा पोरस सॉइल जिसमें सैंडी सॉइल का कंटेंट है वो ज़्यादा से ज़्यादा कम से कम सिक्सटी परसेंट तो आपके पास होना चाहिए और आप थर्टी परसेंट काउडंग कंपोस्ट भी ज़रूर डालें, क्योंकि दोस्तों जो गोबर की खाद होती है, काउडंग कंपोस्ट होती है, वो बहुत अच्छा एक सोर्स रहता है आप आपके जो पौधे हैं उसकी हरी भरी ग्रोथ के लिए, और साथ में उसमें नाइट्रोजन भी पाया जाता है, मेजर न्यूट्रिएंट्स और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स सभी रहते हैं। तो इसलिए मैंने सिंपल इसकी मिट्टी बनाई है जिसमें मैंने टेन परसेंट गार्डन सॉइल रखी है, सिक्सटी परसेंट सैंड रखा है और रेस्ट ऑफ द कंटेंट है जो मेरे पास है काउडंग कंपोस्ट का। बीच में थोड़ी सी आप वर्मी कंपोस्ट अगर आपके पास है उसमें से एक, दोनों में से एक आप ले सकते हैं। और अगर दोस्तों हम बात करें कौन सी जगह पे आपको रखना चाहिए, ये पौधा धूप में चलता है या छाँव में चलता है, अगर देखा जाए तो ये दोनों कंडीशन में बहुत अच्छे से चल जाता है, पर ज़्यादा अगर आप शेडी एरिया में रखोगे तो इसकी कलियां तो बनेंगी पर वो खिलेंगी नहीं और साथ में आपके फूलों का जो कलर है वो बढ़िया तरीके से निकल कर नहीं आएगा। तो मैंने तो दोस्तों इनको पूरी तरह से धूप में रखा है, पूरी धूप इनको सुबह से लेकर शाम तक मिलती है, जो भी है इसको अच्छे से वाटरिंग भी मिलती है, इसीलिए कोई भी ज़्यादा इसके लिए मैं स्पेशल कंडीशंस नहीं बनाई हुई है। और इसमें मैंने आठ इंच के गमला, जैसे आप देख सकते हो मेरे पास सभी थर्मोफॉर्म गमले हैं आठ इंची के, इनमें मैंने चार या पांच बल्ब एक गमले में लगा रखी हैं। काफ़ी हमारे जो व्यूअर्स हैं या मुझे भी लग रहा था कि इसके फूलों का साइज़ छोटा ना रह जाए क्योंकि हमने ज़्यादा बल्ब्स लगा दी थी, पर मैंने जब देखा है, जब इसका फ्लावर आया है बहुत बड़ा आया है और इसके साइज़ पे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ा है। तो आप आसानी से चार से पाँच बल्ब्स आठ या दस इंची के गमले में लगा सकते हैं। सिर्फ आपकी मिट्टी है उसमें काउडंग कंपोस्ट या अच्छी सॉइल होनी चाहिए जिसके साथ आपका जो पौधा है बहुत बढ़िया तरीके से ग्रो करेगा। इसीलिए दोस्तों आप इसको पाँच या चार या पाँच बल्ब्स हैं एक गमले में लगा सकते हैं, चाहे एक बल्ब भी एक गमले में लगा सकते हैं। दोस्तों मुझे ये फ़ायदा रह जाता है, जैसे आप मान लीजिए मैंने पाँच बल्ब लगा दी हैं, दो पहले खिल जाती हैं और दो दस पंद्रह दिनों बाद खिलना शुरू करती हैं। जैसे आप देख सकते हो अभी कलियाँ बन रही हैं और वो अभी थोड़ा सा लेट शुरू करेंगी खिलना। इसके साथ क्या रहता है, हमारा जो पौधा है कंटिन्यूसली एक महीना तो फूल देता ही रहता है एक गमले में, इसलिए मैंने इसको रखा हुआ है।
और दोस्तों अभी हम बात करते हैं कि अगर आपके पौधे में कलियां भी आ जाती हैं, वो खिलने वाली स्टेज पे होती हैं, तभी आपके पौधे की जो कलियां गिरने लग जाती हैं या वो ब्राउन होने लग जाती हैं, जो थोड़ी सी वो ड्राई होना शुरू हो जाती हैं। ये दोस्तों सबसे बड़ा जो कारण होता है इसमें होता है फंगस। वो लगती क्यों है? क्योंकि दोस्तों जब हम कोई पौधे को पानी देते हैं, हम ज़्यादातर क्या करते हैं, मिस्टिंग करते करते इसके पौधे की जो कलियाँ हैं इनको भी पूरी तरह से भिगो देते हैं। उसके कारण क्या होता है, काफ़ी बार जो फंगस है वो पनपने लगती है पौधे में और ज़्यादातर जो बर्ड्स होती हैं हमारे लीलियम की कलियां होती हैं उनमें, और काला पड़ना शुरू हो जाता है जो पौधा है, काले काले धब्बे इसकी कलियों पे दिखेंगे। इसलिए उस वक्त आप फंगीसाइड का इस्तेमाल करके देख सकते हो या फिर पानी ऊपर ना डलने दें। अगर बाई चांस रेन आ जाती है, बारिश आ जाती है, उस वक्त हम कुछ कर नहीं सकते, इसलिए आप फंगीसाइड है दस दिन बाद दो ग्राम दो लीटर पानी में मिक्स करके इनके ऊपर स्प्रे कर सकते हो। और एज एन एडिशनल फर्टिलाइज़र दोस्तों अगर मैं बताऊं, जैसे हमने काउडंग कंपोस्ट तो एक बार डाली है, अगर आप पंद्रह दिनों बाद कोई एडिशनल फर्टिलाइज़र देना चाहते हो तो मैं हमेशा इसको N P K eighteen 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 before its flowering देता था और साथ में जो रिज़ल्ट है वो आपके सामने है, इसमें कोई भी बीमारी नहीं है, ना कोई प्रॉब्लम है, तो बहुत अच्छे तरीके से जो मेरा पौधा है ईज़िली ग्रो कर रहा है, ईज़िली सर्वाइव कर रहा है। तो ऐसा मुझे इसमें कोई भी ग्रो करने के लिए डिफ़िकल्टी नहीं लगती है, बहुत ही आसानी से आप इनको लगा सकते हैं। अभी भी बल्ब आप लगा सकते हैं, पर याद रखें कि अभी ही इस महीने में लगा लीजिए, आगे जाके थोड़ा सा लेट हो जाएगा या फिर गर्मियों में अगर फूल खिलेंगे तो साइज़ थोड़ा सा छोटा पड़ सकता है। ऐसे ही सितंबर से अक्टूबर नवंबर तक लगा सकते हैं, नवंबर से जनवरी तक और जनवरी से मार्च तक, ये तीन टाइम हम इनको लगा सकते हैं। और एक पौधा दोस्तों एक बार ही सीज़न में फूल देता है, आपको दोबारा से फूल एक पौधे से नहीं मिल सकते हैं। तो जब आपका पौधा है फूल खिलकर हट जाते हैं तो आप इसको ऊपर से काट सकते हैं, नीचे से ये दोबारा से ग्रो होता रहता है। अगर आप इसको सेव करना चाहते हैं सेव भी कर सकते हैं, पीट मॉस में या कोको पीट में आप सूखी जिसमें मॉइस्चर ना हो उसमें आप इसको रख सकते हैं। इसी साथ दोस्तों जो आपका लीलियम का पौधा है बहुत आसानी से ग्रो करेगा। और आपको मैं कट करके भी दिखा देता हूँ जब पौधे का लाइफ साइकिल कंप्लीट हो जाता है। जैसे आप देख सकते हो ये दो मेरे पास बल्ब्स हैं, इसमें छोटे छोटे फूल खिले थे, ज़्यादा बड़े नहीं खिले थे क्योंकि बल्ब्स में ऑलरेडी जब मैंने लगाया था थोड़ी सी देरी हो गई थी, इन्होंने ऐसे पड़े पड़े ही फूल निकाल दिए थे। और दोस्तों आप देख सकते हो क्या है कि हम यहाँ से इसको काट देंगे नीचे से, क्योंकि अभी तो इसकी ऊपर से ज़रूरत नहीं है, तो ऐसे ही ये ग्रीन रहेगा, चार पाँच महीने ये ऐसे ही रहता है, पर इसमें कोई भी फुटाव नहीं होता। नीचे से अगर आप काट दोगे दोस्तों, मुझे लग रहा है कि नीचे से इसकी जो छोटे-छोटे नए-नए जो पप्स हैं, जो स्मॉल स्मॉल जो ब्रांचेज़ हैं नीचे से आ सकती हैं और मल्टीप्लाई होते रहते हैं बल्ब्स। मल्टीप्लाई के लिए दोस्तों ज़मीन में लगाना सबसे ज़्यादा बढ़िया रहता है। अगर आप ज़मीन में पौधा लगाओगे तो बल्ब्स बहुत बड़ी हो जाएंगी और साथ में अगले साल शा-, शायद आपको एक पौधे की जगह च-, प-, चार से पाँच पौधे भी मिल सकते हैं और फूल भी उतने ज़्यादा डबल मिल सकते हैं। इसी साथ दोस्तों आप लीलियम्स को ऐसे भी सेव करके भी रख सकते हो या फिर एज it is गमले में भी छोड़ सकते हो।
इसके अलावा दोस्तों मुझे ऐसी इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं लगी है। बहुत ही हार्डी प्लांट और इंडियन जैसे क्लाइमेट के लिए बहुत ही सूटेबल प्लांट है, इसीलिए बहुत सारे हमारे जो व्यूअर्स हैं आपने लगाया भी होगा और नर्सरी में भी बहुत अच्छे से ये लगाए जाते हैं। तो आप इनको ज़रूर लगा के देखें, ट्राई करें और ऐसे कट फ्लावर भी आप इसको रख सकते हैं, पानी में भी ये चल जाता है। और इसके दोस्तों फूल हैं आपको बहुत बढ़िया तरीके से ब्राइट कलर्स में, दूसरे कलर्स में मिल जाएंगे। मेरे पास अभी दो कलर खिले हैं, दस बारह कलर इसके होते हैं और बाई कलर्स भी होते हैं, बहुत बढ़िया वैरायटीज़ होती हैं। आप ज़रूर लगाइए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपने अगर लगाया है ये पौधा और आपका कौन सा कलर इन इस पौधे में फेवरेट है वो भी आप मुझे ज़रूर बताइएगा। So thank you for watching and subscribe ज़रूर कर लीजिएगा और चैनल को लाइक एंड शेयर भी ज़रूर करिएगा।